आप सभी को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। उम्मीद है आप बेहतर होंगे, अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज के इस सेशन में मैं हूं अभिषेक और आपके साथ आज के क्लास में लेकर आया हूं मॉक टेस्ट नंबर फोर। तो आइए देखते हैं कि मॉक टेस्ट नंबर फोर की कसौटी पर आप कैसे उतरते हैं। उम्मीद है कल आपके जवाब मुझे बहुत ही ज़्यादा हैरान कर दिए थे, क्योंकि आप लगातार सही जवाब देते जा रहे थे और कल के क्वेश्चन कठिन लेवल के भी थे। तो कल मैं उम्मीद किया था कि 30 में आप 20 से 22 का एवरेज रखेंगे, लेकिन कल आप लोगों ने 25 के करीब आपने सही जवाब दिए थे। आज के सवालों की कसौटी देखते हैं कि कैसा है। असिस्टेंट लोको पायलट, टेक्नीशियन या रेलवे के किसी अदर ग्रुप डी की एग्जाम की तैयारी करें तो भी आप जुड़े रहिएगा, लेकिन क्वेश्चन का लेवल आपको अच्छा मिलने वाला है, अच्छा देखने वाला है। अगर न्यूमेरिकल नहीं लग रहा है या बायोलॉजी के कॉन्सेप्ट से परेशान है तो आज के इस क्लास में बने रहिएगा, जुड़े रहिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के इस सेशन की। सबसे पहले बता दूं कि आज ये पायलट सीरीज का प्रैक्टिस सेट नंबर फोर है। तो एक एक प्रैक्टिस सेट जो है आपको एकदम विधिवत देखना है, पूरी एनर्जी के साथ, पूरी शिद्दत के साथ इस सवालों को, इस क्वेश्चंस की श्रृंखला हम आपके सामने लाते हैं। आज इस पिटारा में जो पहला सवाल खुला है, आज इस पायलट सीरीज का जो पहला सवाल आया है वो केमिस्ट्री से आया है। तो आइए जवाब दीजिएगा। सबसे पहले जवाब किसका आएगा? रंजीत है, राम प्रवेश जी है, सिद्धार्थ भाई हैं, सभी का स्वागत है एकदम, सभी का भाई, सभी को वेरी वेरी गुड मॉर्निंग, जय हिंद। सभी को एक बार जय हिंद का नारा बुलंद कीजिएगा और पूरी एनर्जी के साथ आज, आज के सेशन में बने रहिएगा। तो चलिए, पूछा निम्नलिखित में से कौन सा विलयन अधिक अम्लीय होगा। विलयन की बात किया है तो आप जानते हैं कि विलयन में अधिक अम्लीय होगा। तो आपसे मैंने पीएच वाले कॉन्सेप्ट पे आजकल हमने तीनों तीनों सीरीज में हमने इसके क्वेश्चन किए हैं। उम्मीद है आज का क्वेश्चन जो होगा आपसे बढ़िया लगेगा, आप कर पाएंगे। तो आप बताएं कि इसमें सबसे अधिक अम्लीय पीएच कौन सा है। बहुत सारे लोगों ने डी जवाब दिए हैं, बहुत बढ़िया, जय हिंद। देख के हमारा एकदम रोग रोग एकदम हो जाए, खुशी से भर जाता है। क्या होगा भाई? हाँ बिल्कुल, साइंस प्लस रीजनिंग कर दीजिए। अच्छा जी, क्या होगा भाई? एकदम रीजनिंग की क्लास दो बजे चल ही रही है, आप बने रहिए। हाँ क्या बनेगा? D, B. अब देखिए यहां पर गलती हो जाती है, आपको याद रखना है जब भी पीएच का मान जीरो हो तो सबसे ज्यादा स्ट्रांग एसिड होगा, स्ट्रांगेस्ट एसिड कह सकते हैं उसको। सबसे ज्यादा अम्लीय कौन होता है? जब पीएच बराबर जीरो। और ये किसका होता है? ये बैटरी एसिड का होता है। जब बैटरी एसिड, जिसको तेजाब या आप किंग ऑफ एसिड के नाम से जानते हैं। तो सबसे ज्यादा, हाँ, सबसे ज्यादा घातक कहले प्रभाव किसका है, इसी का है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन जो है सी, फिर बी, फिर ए और लास्ट में डी का था। स्ट्रांगेस्ट एसिड आपका क्या था, पीएच बराबर जीरो। यानी अगर हाइड्रोजन आयन की सांद्रता कहें तो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता को ऐसे समझिएगा, थोड़ा उल्टा कहानी है। अगर हम कहें कि हाइड्रोजन आयन की सांद्रता अधिक है तो इसका मतलब है कि पीएच का मान कम है। इस बात को समझिएगा, अगर हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ा रहे हैं तो पीएच का मान कम होता है। इस चीज को समझ पाए क्या आप? हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ाने पर, हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ाने पर, हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ाने पर पीएच मान कम होता है। हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ाने पर पीएच का मान क्या होता है, कम होता है। जितनी सांद्रता बढ़ाओगे उतना ही पीएच क्या होगा, कम होगा। क्लियर। और हाइड्रोजन आयन की सांद्रता घटाने पर पीएच का मान अधिक होता है, इस बात को ध्यान से रख लेना। अगला सवाल बड़ा सुंदर सवाल यह भी है, इसका जवाब दीजिएगा। एसिड बेस से जुड़ा हुआ एक और सवाल, हाँ पूछा हुआ इस सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पानी में घुलने पर कम H प्लस देगा। ये स्ट्रांग एसिड और स्ट्रांग बेस से जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट है। अगर आप इस कॉन्सेप्ट को जान गए, पूछा है which of the following acid give less hydrogen plus ion when dissolve in water. जब इसको हम हाइड्रोजन आयन में डिजॉल्व करेंगे तो ये क्या देगा, लेस H प्लस आयन देगा। एक बार सभी लोग सेशन को शेयर कर देना मेरे योद्धाओं, सब लोग एक बार सेशन को शेयर कर दो पूरी एनर्जी के साथ। बताओ क्या होगा, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पानी में घुलने पर कम H प्लस आयन देता है, कम H प्लस आयन देता है, बताइए क्या होगा, किसको जवाब दोगे? तो आप जानते हैं दो तरह के अम्ल होते हैं, एक होता है स्ट्रांग एसिड जिसको हम प्रबल अम्ल कहते हैं मेरे भाई, जिसको हम क्या कहते हैं, प्रबल अम्ल, जो क्या होता है जलीय विलयन में, हाँ प्रबल अम्ल क्या होता है आप जानते हैं, जो मोर हाइड्रोजन आयन देता है, ठीक है। और जो दुर्बल अम्ल होते हैं वो आंशिक रूप से, हाँ वो कम हाइड्रोजन आयन देते हैं, वो आंशिक रूप से वियोजित होते हैं, आंशिक रूप से वियोजित होंगे और हाइड्रोजन आयन की सांद्रता भी कम होगी। हाइड्रोजन आयन की सांद्रता क्या होगी? कम होगी। तो ये आंशिक रूप से वियोजित होंगे और हाइड्रोजन आयन की सांद्रता भी क्या होगी? कम होगी। तो निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पानी में घोलने पर, अब ये पानी क्या है? ध्रुवीय विलायक है, ध्रुवीय विलायक। तो जो आपका पोलर सॉल्वेंट है उसमें एक बात, एक कॉन्सेप्ट यहां पे पकड़ लेना, पोलर सॉल्वेंट में कौन ज्यादा डिजॉल्व होगा? तो जो पोलर सॉल्यूट है, पोलर सॉल्यूट इजिली डिजॉल्व होंगे। तो यहां पर पोलर सॉल्यूट जो होंगे इजिली डिजॉल्व होंगे, इजिली इजिली डिजॉल्व होंगे। इसका हिंदी क्या हुआ भाई? यानी ध्रुवीय विलय आसानी से विलय होते हैं, ध्रुवीय विलय। अब ये ध्रुवीय विलय आसानी से घुलते हैं, आसानी से घुलते हैं। कौन है इसमें? अ-, अध्रुवीय कौन है इसमें? अध्रुवीय ये है, ये अध्रुवीय है, अध्रुवीय। तो जो अध्रुवीय होगा वही वीक एसिड होगा। अध्रुवीय जो होगा वो क्या होगा? वीक एसिड होगा। और इसका सही जवाब प्रमोद और कुना-, कुमार ने दिया। तो इसका ओरिजिनल कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा कि भैया जो ऑर्गेनिक, अब यहां से आपको याद रखना है, हाँ, ऑर्गेनिक सॉल्यूट जो होता है, ऑर्गेनिक सॉल्यूट हो या एसिड हो, एसिड हो, यानी कार्बनिक विलायक जो होंगे, कार्बनिक विलेय जो होंगे, कार्बनिक विलेय किसमें घुलेंगे? तो ऑर्गेनिक सॉल्यूट जो होगा ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिजॉल्व होगा, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में डिजॉल्व होगा। मतलब क्या होगा? कार्बनिक विलायक में घुलेगा। किसमें घुलेगा? कार्बनिक विलायक में घुलेगा। याद रखिएगा, किसमें घुलेगा भाई? कार्बनिक विलायक में घुलेगा। और इसका एग्जाम्पल क्या है, थोड़ा ध्यान से सुनना। बेंजीन है, इसका एग्जाम्पल क्या है? ईथर है, इसका हाँ एथेनॉल है, एस्टर है, और यहां पर क्या होगा? एसिटिक एसिड होगा, यहां पर ऑक्जेलिक एसिड होगा, यहां पर आपके पास फॉर्मिक एसिड होगा। ये सब इसी में घुलेंगे, ये सब इसी में घुलेंगे केवल, और बाकी सारे साल्ट वाटर में घुलेंगे। जैसे अगर हम कह दें कि NaCl है, KCl है, KCl है, HNO3 है, हम कह देंगे हाँ Na2CO3 है, ये सारे पोलर हैं और बिल्कुल पोलर है, पोलर सॉल्यूट है, ध्रुवीय विलेय है। तो ये ध्रुवीय विलेय किसमें घुलेंगे? ध्रुवीय विलायक में, पोलर सॉल्वेंट में घुलते हैं।
पोलर सॉल्वेंट में घुलते हैं। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट था इसका। अगला कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट जरूरी है। देखिए सवाल अनंत हो सकते हैं, कॉन्सेप्ट सीमित होगा। सभी को सेशन को शेयर करना होगा भाई। क्या बनेगा यहां पे सवाल बताना। Fe plus C U S O four, इस रिएक्शन से समझते हैं। पोलर जैसे आप देखो बेटा NaCl है, जैसे एक बच्चा कह रहा है सर जी मुझे पोलर समझ में नहीं आया, NaCl क्या होगा, ये माइनस होगा, ये प्लस होगा। KCl में ये प्लस होगा, ये माइनस होगा। HNO3 में ये प्लस होगा, ये माइनस होगा। इसको पोलर कहेंगे। पोलर का मतलब एक प्लस और एक माइनस, ये पोलर होंगे। ओके, हाँ चलिए यहां पर पूछ रहा है F E C U four, C O four में। अब यहां पर विघटन अभिक्रिया तीन प्रकार की होती है। विघटन अभिक्रिया कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की। थर्मल डिकम्पोजिशन, हाँ, इलेक्ट, इलेक्ट्रोलिसिस, और एक होता है फोटोलिसिस। तो विघटन की प्रक्रिया कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की। कौन कौन सी? थर्मल, इलेक्ट्रोलिसिस और फोटोलिसिस। कपलिंग रिएक्शन में क्या होता है? दो चीजें आपस में अभिक्रिया करके जुड़ जाती हैं, यह है युग्मन अभिक्रिया। और इसका सही जवाब आप देख रहे हैं, आयरन कॉपर को विस्थापित कर दे रहा है, तो ये विस्थापित विस्थापन अभिक्रिया, सी ऑप्शन। लेकिन दहन में अगर कहें तो मीथेन का ऑक्सीजन से अभिक्रिया होगा तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनेगा। बनेगा कि नहीं? हाँ बिल्कुल। अच्छा एक रिएक्शन थोड़ा बैलेंस करके बताओगे। अगर हम आपसे कहें, देखिएगा सी थ्री एच सेवन को जला देते हैं, सी थ्री एच सेवन को जला रहे हैं तो आपका बना सी ओ टू और आपका बना जल। कहेंगे ठीक है सर जी। अच्छा तीन कार्बन है, एक मिनट, सी थ्री एच एट लेना है, गलत हो गया हमसे, माइन, हाँ बिल्कुल क्षमा चाहेंगे भाई। यहां पर हम आपसे कहें, यहां पर x का मान है, यहां पर y का मान है, यहां पर तो आपका थ्री हो जाएगा। मैं कहूं बैलेंस करिए, अभिक्रिया को संतुलित कीजिए और बताइए x का मान क्या होगा। भैया अगर सीरियस एस्पिरेंट है, सीरियसली तैयारी कर रहे हैं, अभिक्रिया को संतुलित कीजिए और x की वैल्यू क्या होगी और y की वैल्यू क्या होगी। X और y की वैल्यू बताइए क्या होगी, कैसे निकालेंगे। X कितना ऑक्सीजन इन्वॉल्व होगा, देखिए यहां पर आठ हाइड्रोजन है तो कितना हाइड्रोजन यहां पर निकलेगा, यहां पे H2 है तो Y का मान क्या होगा, सोच के बताइएगा क्या होगा।
पहले y निकलेगा फिर x निकलेगा, ध्यान से सुनिएगा। सबसे नहीं होगा भाई, कमजोर दिल वाले सवाल को ना सॉल्व करें, अपना दिल पकड़ के बैठे रहे। हाँ एकदम। क्या होगा भाई, यहां पर आठ हाइड्रोजन है तो जाहिर सी बात है यहां पर क्या आ जाएगा, यहां पर आठ है तो यहां पे चार आ जाएगा, फोर एच टू ओ। तो Y का मान कितना आ गया, चार। ऑक्सीजन कितना हो गया, यहां पे चार और यहां पे छह, दस हो गया। तो X का मान क्या होगा, पांच। तो X का मान पांच और Y का मान चार। मौर्य जी एकदम सही है, रवि प्रकाश बहुत बढ़िया। तो ये था, ये तरीका है सवाल को सॉल्व करने का। एकदम एकदम बढ़िया सवाल सॉल्व किया आपने। एक और दे के, एक और दे दें उस पे, या अगला क्वेश्चन कराए, अगला क्वेश्चन करो। CO2 में CO और O2 द्रव्यमान द्वारा क्या अनुपात, किस अनुपात में मौजूद होंगे? एमआर, हाँ बिल्कुल यादव जी, जैन साहब, हाँ ए बाबा जवाब जल्दी दजा हो। क्या होगा, क्या होगा इसका सही जवाब? कार्बन। CO2 का वेट कितना होता है? तो कहेंगे सर जी CO2 तो चौवालीस होता है, कार्बन का कितना होता है बाबा बारह, और ऑक्सीजन का कितना होगा भाव बत्तीस। तो बारह बटा बत्तीस बोलो, सही है, सही है। चार से काटोगे चार तिया बारह, चार अट्ठे बत्तीस, क्या थ्री रेशियो एट आएगा क्या? क्या ऑप्शन नंबर ए लगा दे? बहुत सही, क्लियर है, एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर है। सीएओ का सूत्र इकाई द्रव्यमान है, सीएओ का सूत्र इकाई द्रव्यमान है, क्या होगा सीएओ का बताइए, क्या होगा द्रव्यमान सीएओ का बताइए, सीएसीओ थ्री का बताइए, सीएओएच के होल ट्वाइस का बताइए, एच थ्री हाँ एच एन ओ थ्री का बताइए, C H three C double O H का बताइए, क्या होगा भाई, क्या होगा इसका? तो आइए बात करिए। सबसे पहले कैल्शियम का होता है चालीस, ऑक्सीजन का होता है कितना सोलह, तो यहां पर होगा छप्पन। कैल्शियम का चालीस, कार्बन का बारह, सोलह तीन अड़तालीस हो गया सौ। यहां पर कैल्शियम का चालीस, ऑक्सीजन का कितना होगा बत्तीस और दो चौहत्तर। यहां पर हाइड्रोजन का एक, नाइट्रोजन का चौदह, सोलह तीन अड़तालीस, कितना आ जाएगा सिक्सटी थ्री।
यहां पर आ जाएगा 60। तो इस सवाल का सही जवाब 56, 56। अगले सवाल पे आते हैं। इसमें पूछा एल्डिहाइड का कौन सा सूत्र है। एल्डिहाइड का सूत्र आपको बताना है। एल्डिहाइड का देखिएगा, अब ये होता है, इसको हम कार्बोनिल समूह कहते हैं, कार्बोनिल समूह। तो कार्बोनिल ग्रुप इसी को बोलते हैं। और ये कार्बोनिल ग्रुप जो होती है एल्डिहाइड में मौजूद होती है। एल्डिहाइड देखो सी डबल बॉन्ड ओ और यहां एच, ब्रैकेट में इसी को सी एच ओ कहते हैं, ये वाला है एल्डिहाइड, एल्डिहाइड। और एल्डिहाइड अगर है ना, तो जैसे मान लो C H three C H O है तो ये एल्डिहाइड है, दो कार्बन है तो एथ, और नाम के लास्ट में लग जाएगा अल, इथेनल। तो ये एल्डिहाइड है। इसको क्या कहोगे? एल्कोहल कहोगे, इसको एल्कोहल कहोगे। और इसको क्या कहोगे भाई? कीटोन कहोगे। और इसको क्या कहोगे? कार्बोक्सिलिक एसिड कहोगे, कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या कह लेना है भाई? कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं। अमोनिया में नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच का संबंध बताना है, संबंध बताना है कैसा बंध होगा। देखिए बॉन्ड तीन प्रकार के होते हैं। एक बॉन्ड होता है मेरे भाई जिसको हम कहते हैं वैद्युत संयोजी, क्या कहते हैं? वैद्युत संयोजी। दूसरा होता है सहसंयोजी, दूसरा क्या होता है? सहसंयोजी। और तीसरा होता है उपसहसंयोजी, उपसहसंयोजी। अब आइए करते हैं, जो सहसंयोजी, जो वैद्युत संयोजी होता है ना, वो धातु का अधातु के साथ होता है और इसमें इलेक्ट्रॉन का पूर्ण स्थानांतरण होता है। इलेक्ट्रॉन का पूर्ण स्थानांतरण किसमें होता है? वैद्युत संयोजी में। और वैद्युत संयोजी यौगिक जो होते हैं इनका boiling point, melting point high होता है। लेकिन जो अमोनिया में है, अमोनिया में सहसंयोजी है, नाइट्रोजन का हाइड्रोजन के साथ सहसंयोजी है, नाइट्रोजन का हाइड्रोजन के साथ कैसा है? सहसंयोजी। यहां पर इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है, इलेक्ट्रॉन की साझेदारी होती है। और कोऑर्डिनेट बॉन्ड भी एक प्रकार का सहसंयोजी बॉन्ड है जिसमें डबल बॉन्ड को डोनेट, जैसे अमोनिया है और ये नाइट्रोजन किसको दे देगा? बी एफ थ्री को। तो ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, इसमें कोऑर्डिनेट बॉन्ड पाया जाता है। अगला सवाल है, एक आपके पास फिगर दिया हुआ है और इस फिगर में समतुल्य प्रतिरोध कैलकुलेट करना है। कोई वीर बहादुर बिल्कुल जिसके पास ज्यादा एनर्जी है जवाब दे देगा। क्या बनेगा? चार ओम, चार ओम, एक एक करके करो। ये दोनों समानांतर में है, ये दोनों समानांतर में है, यहां से धारा जा रही है। समतुल्य प्रतिरोध कहा है तो आप कैसे करेंगे? यहां पे R by two plus R by two क्या आएगा? आर का मान क्या है? Four by two plus four by two, यहां पर कितना आएगा आंसर?
फोर ओम आएगा, पक्का है ना, फोर ओम आएगा। चलिए अच्छा एक सवाल का जवाब और बता दो, इसका क्या आएगा, इसका बता दो। तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा। भैया जीवन जीने का जो उद्देश्य है ना उसकी पूर्ति करनी है हर हाल में। इस बार का सिलेक्शन अपने माँ के नाम या पिताजी के नाम समर्पित तो करना पड़ेगा। एक लड़ाई उनके लिए लड़नी है भाई। ये तीन और तीन क्या होगा, छह ओम। तो यहां पर आर इक्विवेलेंट कितना होगा, तीन गुणे छह बटा नौ यानी दो ओम। तो ये छह है, ये तीन है, आंसर आ गया दो। अगर आई निकालते तो अट्ठारह बटा दो यानी नाइन एम्पियर। बोलो कितना आ जाता, नाइन एम्पियर। क्लियर है ना, नाइन एम्पियर आ जाता। एक सवाल और दिखाता हूं, इस सवाल को कौन करेगा, पढ़िए। पांच ओम, दस ओम, पंद्रह, द, पांच ओम, दस ओम, तीस ओम के प्रतिरोधों को समानांतर क्रम में जोड़ा गया है, समतुल्य प्रतिरोध कितना होगा? नौ होगा। इसका जवाब बताओ क्या होगा, कैसे निकालोगे, क्या करोगे? पांच ओम आया है, कहोगे सर पांच ओम के प्रतिरोधों को यहां पर दोस्त ऐसे है, यहां पे तीस ओम आया है, ये पांच ओम आया है और ये दस ओम आया है। तो बताओ आर इक्विवेलेंट यहां पर क्या बनेगा? एक बटा आर कैसे निकालोगे? एक बटा पांच प्लस एक बटा दस प्लस एक बटा तीस, बोलिए होगा। पांच दस और तीस का एलसीएम क्या होगा? तीस। पांच छके तीस, दस तिया तीस, तीस एकम तीस। तो यहाँ पे दस बटा तीस आ गया, एक बटा आर का मान। तो आर का मान कितना आ जाएगा? तीन ओम आ जाएगा, काट देना, दस तिया तीस, एक बटा तीन। आर का मान कितना आ गया? तीन ओम, यानी ऑप्शन नंबर सी। किसी ने किया क्या? ऑप्शन नंबर सी, बहुत बढ़िया। एक और सवाल है, इसको करो। पूछा है एक ओम, दो ओम और तीन ओम के प्रतिरोध को समानांतर क्रम में जोड़ने पर क्या होगा? हाँ बिल्कुल, प्रतिरोध का मान कितना होगा बताइए।
अब यहां देखिएगा, अगर कभी भी आई मैक्सिमम चाहिए ना, तो आई मैक्सिमम तभी होता है जब आर मिनिमम हो, और आर मिनिमम तब होता है जब समानांतर क्रम में जोड़े। तो समानांतर क्रम में जब जोड़ते हैं ना पैरेलल में, तो आर मिनिमम आता है। और जब आई आपको मिनिमम चाहिए ना, उस समय आर आपको मैक्सिमम चाहिए होगा, और आर मैक्सिमम तभी आता है जब श्रेणी क्रम में हो। जब किस क्रम में हो? श्रेणी क्रम में हो। कहेंगे ठीक है सर जी। अब यहां पर बात करते हैं कि भैया प्रभावी प्रतिरोध कितना होगा, तो एक बटा एक प्लस एक बटा दो प्लस एक बटा तीन। एलसीएम एक दो और तीन का छह लग रहा है, तो यहां पे छह, दो तिया छह, तीन दूना छह, छह तीन नौ दो ग्यारह बटा छह, यहां ग्यारह बटा छह आंसर आया, एक बटा आर. तो आर का मान कितना हो जाएगा? छह बटा ग्यारह। ओके, अगला सवाल पे आते हैं। किसी तत्व के नाभिक में नौ प्रोटॉन है, इसकी संयोजकता क्या होगी? नाभिक में, अब देखिएगा प्रोटॉन की संख्या क्या होती है। अगर हम कहें भाई थोड़ा की संख्या क्या होगी, प्रोटॉन की संख्या जो होती है यही परमाणु क्रमांक होती है। प्रोटॉन की संख्या क्या होती है? परमाणु क्रमांक। प्रोटॉन की संख्या परमाणु क्रमांक होती है। अगर कह रहा है कि हाँ, प्रोटॉन की संख्या नौ है तो दो के बाद सात हो जाएगा। अब दो के बाद सात हो गया तो संयोजकता कितनी होगी? तो इसकी संयोजकता देखो, संयोजकता इसकी होगी आठ में से सात घटा दोगे एक है, क्लियर है, हो जाएगा। अगर जैसे मान लो किसी का परमाणु क्रमांक छह है तो दो के बाद छह आएगा, उसकी संयोजकता आठ में से छह घटा दो दो। किसी का परमाणु क्रमांक अगर हम बात करते हैं जैसे नाइट्रोजन है सात है, दो के बाद पांच है, तो उसकी संयोजकता क्या होगी भैया? उसकी संयोजकता होगी आठ में से पांच गया तीन। तो इस तरीके से निकालना होगा। यहां पर संयोजकता आपके पास आठ है, एक है। सबसे बड़ी बात संयोजकता होती क्या है? तो संयोजन करने की क्षमता, तत्वों को जोड़ने की क्षमता होती है, तत्वों को संयोजन करने की क्षमता होती है, संयोजन करने की क्षमता। तो तत्वों को जोड़ने की क्षमता या संयोजन करने की क्षमता संयोजकता कहलाती है। वो यौगिक बताएं जिसमें, हाँ, जिसमें एक जैसा ही बांड क्रम है। देखिएगा बांड क्रम पूछा है तो बांड क्रम निकालने का तरीका अलग है।
ठीक है, बॉन्ड क्रम निकालने का तरीका बाबा बीए से निकालते हैं, लेकिन यहां पर इलेक्ट्रॉन आपको निकालना होगा। नाइट्रोजन में चौदह इलेक्ट्रॉन है, इसमें चौदह में से दो घटा दो, चौदह में से दो घटा दो बारह, इसमें नौ दुना अट्ठारह होता है, दो घटा नहीं सॉरी, चौदह में दो जोड़ दो होगा, सॉरी सोलह होगा, इसमें अट्ठारह में से दो घटा दो सोलह, और इसमें सल्फर में, एक मिनट मेरे से मिस्टेक हुआ है, एक मिनट भाई, नाइट्रोजन में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, चौदह इलेक्ट्रॉन, इस नाइट्रोजन में N2 माइनस लिखा हुआ है, तो सात और दो प्लस कर दो नौ होगा, इसमें क्या होगा, नाइट्रोजन नौ होता है, नौ में से दो घटा दो सात होगा, सोलह में दो जोड़ दो। दिक्कत यह है कि वो यौगिक बताए जिसका एक जैसा ही बॉन्ड क्रम होता है। अब ये किसके जैसा होगा, इसमें एक ही ऑप्शन लगाएंगे, एक जैसा बॉन्ड क्रम होता है। इस क्वेश्चन अधूरा लग रहा है भाई, क्वेश्चन अधूरा लग रहा है, इस क्वेश्चन को छोड़ देना, ठीक ना। क्यों क्यों छोड़ने के लिए कह रहे हैं, क्योंकि इसमें बॉन्ड आर्डर की बात कर रहा है और यहां पर कुछ और ऑप्शन होना चाहिए था, A B B C C D, कुछ ऐसे करके होना चाहिए था। आपको इलेक्ट्रॉन जोड़कर निकालना होता है। बॉन्ड आर्डर क्या होता है ना, अगर आपको कभी बॉन्ड आर्डर निकालना पड़े तो मैं बताता हूं निकालते कैसे हैं। वन बाई टू बॉन्डिंग का इलेक्ट्रॉन माइनस एंटी बॉन्डिंग का इलेक्ट्रॉन, और इसको ऐसे निकालते हैं बाबा बीए करके। बाबा बीए का जो फार्मूला होता है ऐसे होता है, इसी फार्मूले से निकालते हैं, ठीक है, इसी फार्मूले से। चलिए अगला चलते हैं। डबल बॉन्ड इनमें से किस में पाया जाएगा बताइए, डबल बॉन्ड इनमें से किस में पाया जाएगा, तो डबल बॉन्ड एल्कीन में पाया जाता है, और एल्कीन का फार्मूला होता है C N H two N, और एल्कीन में हाँ इन होता है, ठीक है, इन होता है। तो यहां पर पूछा हुआ है सी एच फोर, इसको मेथेन कहते हैं, सी एच फोर को क्या कहते हैं, मेथेन, इसको इथेन कहते हैं और इसी को एथीन कहते हैं। सी टू एच फोर को क्या कहते हैं, एथीन कहते हैं, और इसकी संरचना देखिएगा ऐसे बनती है, ऐसे बनती है, ठीक है। अच्छा इसको क्या कहते हैं, इसको इथाइन कहते हैं। तो यहां पे तो आंसर ये है, लेकिन इथाइन देख लो, ठीक है, चलो आगे चलते हैं। इनमें से किसमें हाइड्रोजन बॉन्ड पाया जाता है? देखो हाइड्रोजन बॉन्ड के बारे में अगर बोले ना तो हाइड्रोजन बॉन्ड आपको फोन कॉल में मिलेगा। हाइड्रोजन बॉन्ड किसमें मिलेगा? फोन कॉल, यानी हाइड्रोजन का इनके साथ जुड़ना, फोन करो या कॉल करो, फोन कॉल, इन्हीं के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड मिलता है। फोन उठा के कॉल करनी है आपको। तो फ्लोरीन, हाइड्रोजन का फ्लोरीन के साथ, यानी एच एफ हो गया, एच टू ओ हो गया, एन एच थ्री हो गया, एच सी एल हो गया, लेकिन सबसे ज्यादा एच एफ में, एच सी एल में भी मिलेगा लेकिन एच एफ में सबसे ज्यादा मिलेगा, ठीक है ना। यहां पे सी जवाब देंगे, ठीक है। पूछा है निम्नलिखित परमाणुओं में से कौन सा हाइड्रोजन के साथ एक सहसंयोजक आबंध में सबसे अधिक नकारात्मक आवेश प्राप्त करता है? सबसे अधिक नकारात्मक आवेश हाइड्रोजन के साथ एक सहसंयोजक आबंध में। अब देखिए मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट क्या होता है, अगर यहां आपसे पूछा जाए मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव की बात कर रहा हूं, सर्वाधिक ऋण विद्युतीय तत्व क्या होगा? अगर आपसे सर्वाधिक ऋण विद्युतीय तत्व कहेगा तो आप किसको जवाब देंगे? सर्वाधिक ऋण विद्युतीय तत्व कौन होगा? तो यह भी आपका फोन कॉल ही होगा। तो क्या फ्लोरीन है इसमें? नहीं है। ऑक्सीजन है क्या? है। तो फ्लोरीन नहीं है तो ऑक्सीजन को चुनेंगे। हाँ, ये एफ, ये आयरन है, ये आयरन है, लोहा है। ध्यान से देख के गलती मत कर दो। ड्यूटीरियम का एक परमाणु, हाँ ड्यूटीरियम के बारे में हम कहते हैं हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं। पहले को हम कहते हैं प्रोटियम, दूसरे को हम कहते हैं ड्यूटीरियम, तीसरे को हम कहते हैं ट्राइटियम। तो जो आपका प्रोटियम है इसको प्रोटियम कहते हैं, ये प्रोटियम है, इसको हम ड्यूटीरियम कहते हैं, ड्यूटीरियम, और इसको हम ट्राइटियम कहते हैं। प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। अब यहां पर क्या है, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन, इन तीनों की संख्या देख लो। इसमें एक है तो एक, एक है तो एक, तीनों में नीचे वाला ही प्रोटॉन है और नीचे वाला ही इलेक्ट्रॉन है। ऊपर वाले में से नीचे वाले को घटाओगे तो आपको न्यूट्रॉन मिल जाएगा। ये तीनों की खासियत है, कैसे निकाले आपको याद होगा।
कह रहे ड्यूटीरियम में क्या होगा? तो ड्यूटीरियम में एक इलेक्ट्रॉन तो सब में है, एक इलेक्ट्रॉन सब में है, ठीक है। दो प्रोटॉन, दो प्रोटॉन किसी में है क्या? नहीं है। एक प्रोटॉन होगा, बिल्कुल एक प्रोटॉन होगा, एक प्रोटॉन होगा, एक प्रोटॉन होगा। लेकिन ड्यूटीरियम में अगर बात करें तो न्यूट्रॉन भी एक होगा, एक न्यूट्रॉन। ये है आपका, ये किसका है? ये वाला किसका है? तो ये वाला है ट्राइटियम का, और ये वाला किसका है? प्रोटियम का, ये प्रोटियम है। अगर हम ड्यूटीरियम की बात करें तो ड्यूटीरियम का सिंबल डी होता है, ट्राइटियम का टी और प्रोटियम का पी, ये सिंबल होते हैं। और ड्यूटीरियम को हम भारी हाइड्रोजन कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? भारी हाइड्रोजन। और इसी से आप एक जल बनाते हैं, भारी जल कहलाता है, हैवी वाटर कहलाता है, हैवी वाटर, एच, हाँ हैवी वाटर। यहां पर क्या होगा? ये 20 होगा। अब यहां पर 20 हो गया भारी जल, ये शीतलक के तौर पे काम करता है, शीतलक के रूप में कार्य करता है, शीतलक के रूप में ये कार्य करेगा। क्लियर है? यहां पर पूछा है हैबर प्रक्रम में किस उत्प्रेरक का उपयोग होता है? हैबर प्रक्रम में किस उत्प्रेरक का उपयोग होता है? क्या जवाब दोगे? हैबर प्रोसेस की बात किया है। हाँ, पहले तो आपको प्रोसेस याद होना चाहिए। हैबर प्रोसेस किसके लिए है? तो हैबर प्रोसेस है अमोनिया के निर्माण के लिए। किसके लिए? अमोनिया के निर्माण के लिए। अगर हम कहें ओस्टवाल्ड किसके लिए है? ओस्टवाल्ड प्रोसेस। कॉन्टैक्ट प्रोसेस किसके लिए? कॉन्टैक्ट प्रोसेस, संपर्क विधि, ठीक ना। तो यहां पर देखिएगा जो ओस्टवाल्ड प्रोसेस है ये नाइट्रिक अम्ल के लिए है, और जो आपका कॉन्टैक्ट प्रोसेस है ये सल्फ्यूरिक अम्ल के लिए है। ये किसके लिए? सल्फ्यूरिक अम्ल के लिए। और ऐसे ही लेड चैम्बर प्रोसेस होता है। एक और सवाल पूछता है, लेड चैम्बर प्रोसेस, हिंदी में कहते हैं शीश कक्ष विधि। क्या कहते हैं? शीश कक्ष विधि। तो जो शीश कक्ष विधि होता है ना, ये भी आपका सल्फ्यूरिक एसिड के लिए होता है।
शीर्ष कक्ष विधि, देखो शीर्ष कक्ष विधि अभी ध्यान पे नहीं आ रहा है, इसको अभी छोड़ दो। मालिबडेनम मिश्रित लोहा, ये आपका आंसर है, यानी आयरन होगा। हैबर प्रक्रम में क्या होता है, नाइट्रोजन प्लस हाइड्रोजन, और ये एक संबंध तीन के रेशियो में मिलेंगे और आपका अमोनिया का निर्माण करेंगे। आयरन प्लस मिश्रित मालिबडेनम के साथ अमोनिया का निर्माण करेंगे, ठीक है। हाँ, निम्नलिखित में किस यौगिक में क्लोरीन है? किस यौगिक में क्लोरीन है? जवाब चुनना है। क्लोरीन Cl2, दोनों के बीच सहसंयोजक बॉन्ड होता है, सत्रह परमाणु क्रमांक दो आठ सात, पीरियड है इसका तीन, ग्रुप है इसका सत्रह, एक दो तीन तो तीन हो गया, सात है तो दस जोड़ दोगे सत्रह होगा, तीन तो तेरह, चार तो चौदह, पांच तो पंद्रह, छह तो सोलह, सात सौ सत्रह, आठ तो अठारह, ऐसे बनता है। हरा कशिश अगर हम कहें तो हरा कशिश आयरन सल्फेट का होता है। क्या इसमें आप देख पा रहे हैं क्लोरीन को? सफेद कशिश जिंक सल्फेट का होता है, क्या इसमें आप देख पा रहे हैं? नहीं देख पा रहे। तो आइए आप देखिए ब्राइन को, NaCl का 10% बिलियन है, तो NaCl का 10% बिलियन को हम क्या कहते हैं? ब्राइन बिलियन। तो ब्राइन बिलियन में क्या है? क्लोरीन है। आगे चलते हैं, हरा कशिश का रासायनिक सूत्र पीछे दिया था, जवाब देना हरा कशिश का, हरा कशिश का रासायनिक सूत्र क्या होगा? तो यहां पे आप देख पा रहे होंगे कॉपर सल्फेट जो होता है इसको ब्लू विट्राल कहते हैं, जिंक सल्फेट को हम व्हाइट विट्राल कहते हैं, व्हाइट विट्राल। आयरन सल्फेट को हम ग्रीन विट्राल कहते हैं, क्या कहते हैं? ग्रीन विट्राल। तो यही आंसर आपका हो गया, ठीक है। तो आप जानते हैं कोबाल्ट सल्फेट जो होता है ये होता है रेड सल्फेट, रेड विट्राल। क्या होता है भाई? रेड विट्राल। और आयल ऑफ विट्राल आपसे कहेगा तो क्या चुनोगे? आयल ऑफ विट्राल कहेगा तो आपको चुनना है सल्फ्यूरिक एसिड को, ठीक है। चले आगे, ये एक सवाल है, इसका जवाब दो। एक एक कॉन्सेप्ट को तोड़ेंगे भाई। पूछा है दो ओम के तीन प्रतिरोध, दो ओम के तीन प्रतिरोध पैरेलल क्रम में जुड़े हैं।
क्या होगा भैया? रवि पढ़ाई वढ़ाई चल रही है, दिलीप, परवेज, गुड्डी, अंशु, जितेश भाई नया दिख रहे हैं, शरद कहेंगे सर जी समानांतर में है सर जी, तो आर बराबर दो बटा तीन, प्रतिरोध बटा संख्या होता है। डी वाला आंसर सही है, क्लियर है वो पक्का। थोड़ा एक बार मुस्कुरा दो यार, अगर हम उदास होंगे तो आप उदास हो जाएंगे, ऐसा है क्या? थोड़ा तो हंसा जा सकता है यार। दांत वात है, कितने दांत है थोड़ा लाइए आपका। बिल्कुल, एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या बोला है, ये अवतल दर्पण है और यहां पे क्या है बेटा, ये दर्पण है, इसको हम पोल कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? पोल। और ये आपका मुख्य अक्ष है, ये दर्पण का केंद्र है, इसको हम द्वारक कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? द्वारक, एपर्चर कहते हैं, एपर्चर। मुख्य अक्ष के समानांतर आती हुई प्रकाश किरण मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर काटती है उसको फोकस बिंदु कहते हैं। और एक और बात, वक्रता केंद्र से ध्रुव की दूरी वक्रता त्रिज्या और फोकस से ध्रुव की दूरी फोकस दूरी बोल दी जाती है। तो यहाँ फार्मूला होता है आर बराबर टू एफ का, एफ निकालोगे तो आर बाई टू, आर कितना है बीस बटा दो आ जाता है दस सेंटीमीटर। लेकिन एक बात यहां पर और आती है कि भैया अगर दर्पण के लिए हम आपसे पूछे, दर्पण के लिए, तो दर्पण का सूत्र क्या होगा? थोड़ा कमेंट करके बताओ, दर्पण का सूत्र और लेंस का सूत्र क्या अंतर है? दर्पण का सूत्र और लेंस का सूत्र क्या अंतर होगा दोनों में? तो दर्पण के सूत्र में क्या आता है? One upon F equal to one upon V plus one upon U, यही होता है दर्पण का सूत्र। अच्छा, लेंस का सूत्र क्या होता है भैया सिद्धार्थ परवेज? लेंस के सूत्र में क्या होता है? One upon F equal to one upon V minus one upon U. Clear, समझ गए? दोनों में एक अंतर है। अगर हम दर्पण के लिए आवर्धन की बात करते हैं तो माइनस we by you होता है या आई बाई ओ होता है, प्रतिबिंब की ऊंचाई बटा वस्तु की ऊंचाई। लेकिन अगर हम लेंस में आवर्धन की बात करते हैं तो V by U is equal to I upon O, तो ये होगा। चलेगा? चलिए, अब इस सवाल का जवाब तो दस आ ही चुका था, आप तो समझ ही चुके थे। ठीक है, चलते हैं आगे। एक एंगस्ट्राम किसके बराबर होता है? एक एंगस्ट्राम, अगर हम एक एंगस्ट्राम बोले तो आप कहेंगे सर जी टेन की पावर माइनस टेन मीटर, बात भी सही है, लेकिन अगर सेंटीमीटर में कहें तो माइनस आठ सेंटीमीटर। एक माइक्रान बराबर क्या होता है भाई? दस की घात माइनस छह मीटर। सेंटीमीटर में कहें तो माइनस चार सेंटीमीटर। हाँ बिल्कुल।
एक पिकोमीटर आता है तो एक पिकोमीटर बराबर दस की घात माइनस बारह मीटर, अदरवाइज दस की घात माइनस दस मीटर। एक फर्मी आता है तो क्या करेंगे, दस की घात माइनस चौदह मीटर, पंद्रह मीटर, या तो आप दस की घात माइनस बारह मीटर, तेरह मीटर कर सकते हैं, ये कर सकते हैं। ए, मीटर नहीं बेटा, यहाँ पे सेंटीमीटर छूट जा रहा है, सेंटीमीटर, सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहां पर एक एंगस्ट्राम पूछेगा तो आप इसको दस की घात माइनस दस मीटर बोलेंगे। हाँ, plaster of Paris, plaster of Paris जिसके गर्म करने से बनता है, पहले तो फार्मूला याद होना चाहिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का क्या होगा। Plaster of Paris calcium sulphate semihydrate, ये होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, पीओपी बोलते हैं। जिप्सम क्या होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस में सेमी हाइड्रेट और जिप्सम में डाईहाइड्रेट। बोलिए, ये हो गया जिप्सम, क्या हो गया, जिप्सम हो गया। तो क्या होगा भाई, यहां पर इसको गर्म करेंगे 300 डिग्री सेंटीग्रेड पर तो बनेगा plaster of Paris. Plaster of Paris जिसके गर्म करने से बनता है जिप्सम, और यही जिप्सम है जिसका उपयोग हम सीमेंट में करते हैं। किसमें करते हैं, सीमेंट में करते हैं। सोडियम सल्फेट का फार्मूला कोई बताए, N A two S O four होगा, बिल्कुल भाई। और कॉपर के बारे में आपको मालूम होगा, कॉपर को हम तांबा तो बोलते ही हैं, साथ में जो कॉपर है ये क्वाइन मेटल है, और साथ में कॉपर के बारे में एक और बात आती है, सेकंड मोस्ट, हाँ सेकंड गुड कंडक्टर है, सबसे अच्छा चालक में ये दूसरे स्थान पर है। कौन, तो कॉपर। और यही वो कॉपर है जिसके सबसे ज्यादा एलॉय बनते हैं। अगर ये कसम खा ले, यानी कसम खा ले मतलब क्या बन जाएगा भाई, ब्रांज, कांसा बन जाएगा। अगर ये पिता, हाँ बिल्कुल, जिंक के साथ जुड़ जाए तो ब्रास बन जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, पीतल बन जाएगा। अगला सवाल पूछा है, अरे यार हाँ, ये स्ट्रक्चर पूछा है, फार्मूला पूछा है, बता पाओगे क्या? अगर ब्लीचिंग पाउडर पूछे तो क्या बोलोगे? कहोगे सर जी ब्लीचिंग पाउडर में कैल्शियम क्लोरीन होता है, C A O C L two, कहोगे ना। स्लेक्ड लाइम बुझा चूना बोलेंगे तो क्या बोलोगे? कहोगे सर जी कैल्शियम डाईहाइड्रोक्साइड। अगर हम क्विक लाइम बोलेंगे तो क्या बोलोगे? क्विक लाइम क्या बोलोगे? Calcium oxide. और यहां पर यह होगा, ठीक है। हम्म।
सत्तर किलोग्राम भार वाले एक व्यक्ति का भार चाँद पर क्या होगा? यह जवाब सभी को आना चाहिए, सभी का आंसर आना चाहिए, निकालिएगा। चाँद पर भार पूछा हुआ है, आपको जो जानकारी चाहिए मैं दूँगा। चाँद पर भार पूछा है, जी का मान 9.8 ले लो, 9.8 ले लो, जवाब बताओ चाँद पर भार कितना होगा, सही सोच के बताना। हाँ दस लेके भी काम कर लो, लगभग में तो आंसर आ ही जाएगा। चलिए सात गुणे दस, सात सौ हो गया, चार से भाग दे दो। यहाँ पे आप क्वेश्चन करो एम जी और छह से भाग दे दो, मास है सत्तर, यहाँ पर नाइन पॉइंट एट से गुणा करो और सिक्स से भाग दे दो, सिक्स वन जा सिक्स थ्री, छह के छत्तीस, बीस आ गया, छह त्रि अठारह, सत्तर से गुणा करोगे तो ये आपके पास आ जाएगा चार सौ इक्कीस, नहीं चार सौ इक्कीस नहीं आएगा, सात त्रिका इक्कीस का एक हासिल आया दो, सात छके बयालीस दो चौवालीस, चौवालीस का चार, सात एकम सात चार ग्यारह, एक अंक पे दशमलव लगेगा। अच्छा नहीं दो अंक पे दशमलव लगेगा, यानी एक सौ चौदह केजी आएगा। ये आंसर निकाल पाए। एक और सवाल है, कर लो। हाँ, चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के संबंध में कौन सा कथन सही है बताइएगा। यह धरती के समान है, धरती से अधिक है, धरती से कम है, चंद्रमा के वातावरण में कोई गुरुत्वाकर्षण नहीं है। हाँ बिल्कुल, एक सौ चौदह न्यूटन दिए तो हैं जवाब, बिल्कुल। तेईस को रवि प्रकाश, एक मिनट रुकिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री टेस्ट। ओहो हो, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्वेश्चन नंबर तेईस में गलती है भाई। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट होता है और इस फार्मूले में यहाँ पर टू लगा हुआ है, ये टू जो है बाई मिस्टेक लगा है, इसको हटा दो यार, ये टू यहाँ होगा नहीं, ये टू नहीं होगा, यानी ये क्वेश्चन गलत फ्रेम हो गया था। हाँ ये टाइपिंग से मिस्टेक हुई है, ठीक है। हाँ अब आपके लिए हम एक लगाते, अदरवाइज ये गलत हो जाता।
चंद्रमा के गुरुत्वा, भैया बहुत बहुत धन्यवाद रवि आपको। हाँ बिल्कुल, हाँ अच्छा वहां पे अगर, अच्छा एक मिनट एक मिनट मैं देख लेता हूं। अच्छा दो होगा तो बिल्कुल मैं चेक कर लेता हूं। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, एक मिनट रुक जाइएगा बेटा। अगर इसमें दो से गुणा करें तो टू सी, हाँ यहां पर क्या आ जाएगा, सी ए एस ओ फोर का whole twice into H two O. हाँ दो से दो कट जाएगा, बिल्कुल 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 यहाँ पे ये हो सकता है, सॉरी ये वाला ऑप्शन हो सकता है, हो नहीं सकता यही वाला होगा। ये क्वेश्चन ये एएलपी का ही क्वेश्चन है भाई, ये एएलपी के प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, इसीलिए इतना खतरनाक लेवल पे सोचा है। इसमें दो से गुणा करिएगा और दो से पूरे में गुणा करिएगा तो ये आपका होल ट्वाइस आएगा और ये आपका एच टू आएगा। ये क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट कैटेगरी में डाल लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। हम्म। यहां पर क्या होगा, धरती से कम होगा। आप जानते हैं कि पृथ्वी पर जी का मान होता है 9.8, लेकिन जब हम चंदा मामा की बात करते हैं तो वहां पे क्या होता है, पृथ्वी का, पृथ्वी का एक बटा छह, तो पृथ्वी से तो कम ही होगा। हाँ, गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी से क्या होगा, कम होगा। अब ये क्वेश्चन है, क्या पूछा है, न्यूटन के गति के प्रथम नियम का दूसरा नाम क्या है? तो न्यूटन के गति, अब देखिएगा न्यूटन ने एक किताब लिखी थी जिसका नाम है प्रिंसिपिया, और ये किताब सोलह सौ सतासी ईस्वी में न्यूटन ने लिखी, 1687 में। और उसी समय न्यूटन ने तीन नियम दिए। गति के कितने नियम दिए? तीन। गति के तीन नियम दिए थे। और इस तीन नियम में जो पहला नियम था इसी को जड़त्व का नियम कहा गया, तो यहां पे डी ऑप्शन हो गया। लेकिन जड़त्व के नियम को गैलीलियो ने भी दिया था, तो इसको गैलीलियो का भी नियम कहा गया। न्यूटन का जो दूसरा नियम है, सेकेंड लॉ की अगर हम बात करते हैं तो ये आप जानते हैं एफ बराबर एम ए है, इसको संवेग परिवर्तन का नियम कहा गया कि संवेग परिवर्तन बल के बराबर होता है। और तीसरे नियम को हमने कहा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, यानी एक्शन रिएक्शन लॉ, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। क्या कहा गया? क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, एक्शन रिएक्शन लॉ। तो यहां पर क्या बन गया? जड़त्व का नियम। चलिए ऑप्शन में, ठीक है। हाँ, जड़त्व का नियम दो प्रकार का होता है, दो या तीन कह सकते हैं। गति का जड़त्व, विराम का जड़त्व। पेड़ से आम का गिरना गति विराम का जड़त्व है। कंबल से धूल का अलग करना विराम का जड़त्व है। ठीक है, यहां पर मिलान करो है, मिलान करिएगा। इसी के साथ आज के सेशन को यहीं समाप्त करेंगे, ठीक ना। वैसे दो तीन सवाल और है, अगर आप तेजी से जवाब दे तो हम लोग पहुंच सकते हैं। जवाब दीजिएगा। सीएनजी, सीएनजी में क्या होगा? मीथेन और इथेन को चुन ले क्या? कहेंगे सर यही होगा। एलपीजी में क्या होगा? ब्यूटेन और प्रोपेन। कोल गैस में क्या होगा? कोल गैस में और जल गैस में। तो कोल गैस में चौथा ऑप्शन होगा हाइड्रोजन, मीथेन, कार्बन मोनोऑक्साइड। और जल गैस में क्या होगा? कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन। देखो वाटर गैस में होता है कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन, और प्रोड्यूसर गैस में होता है नाइट्रोजन। ये प्रोड्यूसर गैस में होता है, ठीक है, ये बातें ध्यान दीजिएगा। तो यहां पर ऑप्शन बना three two three two three two four one four one, ठीक है, यानी यहां पे आप निकाल सकते थे। अगर कोल गैस आपको पता होता ना तो भी आप एक देख के निकाल सकते थे। अगली क्लास जो है भैया एकदम जबरदस्त धाकड़ फैकल्टी है, अंजू मैम की है एकदम। ये RRB ALP टेक्नीशियन के लिए जीके जीएस के हाँ क्लास जो है आपकी प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री के तौर पर कितने बजे? दोपहर में एक बजे। जबरदस्त अंदाज में मैम पढ़ाती है। अबे भाई रुक जाओ, कहाँ धन्यवाद सर कह रहे हो, अभी दो सवाल और है, कहाँ यादव जी चले गए, एक जवाब दो यार। हाँ। क्विक लाइम, क्विक लाइम बिना बुझा चूना, चूना लेकर आए पानी में डाल दिए, बिना बुझा चूना बुझ गया, अब पेंट कर दिए घर को, इसी को सफेदी कहते हैं, इसी को हम चूने का पानी कहते हैं, चूने का पानी यानी लाइम वाटर कहते हैं, लाइम वाटर कहते हैं। अब इसी चूने के पानी से वातावरण का कार्बन डाइऑक्साइड क्रिया कर लिया तो पपड़ी पड़ गई दीवार पे, कैल्शियम कार्बोनेट बन गया। तो यहां पर कह रहा है बुझा चूना, स्लेक्ड लाइम एस, तो बी का एस ऑप्शन है, बी का एस ऑप्शन है। क्विक लाइम आर ऑप्शन है, आर ऑप्शन है। यूरिया पी ऑप्शन है। वॉशिंग सोडा क्यू ऑप्शन है, सी ऑप्शन। बहुत बढ़िया, एक जवाब और दे दो। अच्छा ये होमवर्क, अच्छा कल का होमवर्क नहीं मिला लग रहा है, कल का होमवर्क आज के क्लास में नहीं लगा था, कल लेकर आएंगे, ठीक है। ये देखिएगा, ये होमवर्क है और इसमें कह रहा है जब लेड धातु कॉपर क्लोराइड के साथ क्रिया करती है तो क्या बनेगा। इसके लिए आपको ये याद रखना जरूरी है, केदारनाथ का मंगल आलू जरा फीका पकाता है, कोर्ट हाई आगे आओ। फिर से सुन लो मैंने क्या कहा, केदारनाथ का मंगल आलू जरा फीका पकाता है। अब इसमें क्या है ना दोस्त, जो ऊपर के तत्व हैं वो अत्यधिक क्रियाशील है, ये अत्यधिक क्रियाशील है। तो सबसे ज्यादा क्रियाशील कौन हो गया? पोटेशियम। लोगों को लगता है सोडियम है, लेकिन पोटेशियम है। और ये बहुत कम क्रियाशील है, ये सबसे कम क्रियाशील है, सबसे कम क्रियाशील है, सबसे कम क्रियाशील है। आई ससुरा, सॉरी, ये जो सोना है तो मुक्त अवस्था में पाया जाता है। सोना जो है किस अवस्था में पाया जाता है? मुक्त अवस्था में। ये इतना कम क्रियाशील है कि हाँ ये मुक्त अवस्था में पाया जाता है, ऐसे ही पड़ा रहता है, कई कई जगह ऐसे ही पड़ा रहता है, मुक्त अवस्था में पाया जाता है। ये हाइड्रोजन है। तो अब देखो जैसे ऐसे क्वेश्चन कह रहा है F E S O four plus copper क्या बनेगा, कोई बताए क्या यौगिक बनेगा? F E S O four plus copper, तो एफ ई को यहां पकड़ो और कॉपर को यहां पकड़ो। एफ ई बिलियन बनाया है, कॉपर कह रहा है एफ ई को कि तुम हट जाओ हम आ जाएं। तो कॉपर कम क्रियाशील है, एफ ई ज्यादा क्रियाशील है। तो कम क्रिय-, कम कमजोर आदमी मजबूत को मार पाएगा क्या? नहीं मार पाएगा, नो रिएक्शन, रिएक्शन ही नहीं होगा। लेकिन अगर यही हम कह दें कि कॉपर सल्फेट को आयरन के साथ रिएक्शन करा दिया, कॉपर सल्फेट नीलू है, नीला है, आयरन, तो ये देखो ये ज्यादा मजबूत आदमी कॉपर को भगा देगा, आ जाएगा आयरन सल्फेट, कॉपर यहां निकल जाएगा, इस ये हरा विलयन है। तो ऐसे समझना है। ऐसे ही यहां पर देखो पीबी, पीबी ज्यादा क्रियाशील है कि कम? देखो पीबी आपका ज्यादा क्रियाशील है, कॉपर कम क्रियाशील है। तो पीबी क्या करेगा? कॉपर को हटा देगा, कॉपर को हटा देगा। क्लियर बात समझ में आई? तो पूरे कॉन्सेप्ट के साथ चीजें पढ़िएगा, ठीक है। चलिए और आइए, ये आप जानते हैं जो फ्री पायलट सीरीज आपके लिए चल रही है, इसकी एक एक क्लासेज इंपॉर्टेंट है। मैथ की क्लास सुबह नौ बजे, साइंस की दस बजे, जीके जीएस की आपकी एक बजे, और बिल्कुल रीजनिंग की क्लास आपकी दो बजे। एकदम जबरदस्त धाकड़ फैकल्टी है भैया, रीजन, ए, चंदन सर मस्त पढ़ाते हैं। नौ बजे तो आप एकदम लाजवाब क्लास लेते ही हैं, सत्यम सर का कोई जवाब नहीं है, एकदम लाजवाब है। और मैम का भी अंदाज एकदम निराला है, एकदम जबरदस्त एनर्जी के साथ मैम पढ़ाती हैं। एक बार क्लास कर लिए तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। यहाँ पे क्या है, चालक बैच चार सौ उनचास रुपए का है, आप ले सकते हैं। A L P ten coupon code इस्तेमाल करिएगा।
एप्लीकेशन में ज्वाइन होना हो तो MD Classes ऑफिशियल सर्च करना है, रजिस्टर करके MD Classes के, के एप्लीकेशन पे बहुत सारी आपको चीजें मिलेंगी, सिलेबस है, नोट्स है, प्रीवियस ईयर के पेपर भी आपको एएलपी के यहाँ मिल जाएंगे, ठीक है। और अगर आगे की बात करें हम, ये मेरा ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, अगर किसी को कोई आवश्यकता हो तो जुड़ सकता है, ठीक है, जरूरी नहीं है। चलिए, जय हिंद सभी को, धन्यवाद सभी को, थैंक यू सो मच।